नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रिता शर्मा 56 साल के ललित मोदी, 46 साल की सुश्मिता सेंड दोनों एक दूसरे को डेट कर रही है, शादी के सपने संजो रही है ओफीशल तौर पर अपने रिश्टे का अइलान कर दिया है, चर्चा तो हो नहीं ही थी मीडिया से लेकर सोशल मीडिया तक पर सिर्फ इसी एक कपल की पिछले 24 घंटे से जबर्दस तरीके से चर्चा हो रही है सोशल मीडिया पर बाकाइदा ललित मोदी ने उफिशल तोर पर इसका एलान किया और जिसके बाद कयास लगाए जाने लगे कि दोनोंने शायद शादी कर ली है फिर एक और ललित मोदी का ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा कि शादी नहीं अभी एक दूसरे को डेट कर रही है अब इन सब के बीच हर एक शक्स जो खासकर सुश्मिता का फैन है वो इस पर अपनी राय रख रहा है लोग आपस में इस कपल को लेकर बादशीत कर रही है और इन सब के बीच जानी मानी पत्रकार रुबी का लियाकत ने भी इस पर मज़े लिये हैं सबसे पहले तो उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने ललित मोधी और सुश्मिता की फोटो शेयर की और उन्होंने लिखा ललित मोधी और सुश्मिता सैन शादी हो गई अब जिस तरीके का ललित मोधी का ट्वीट था सबको यही लगा कि शादी हो गई लेकिन उसके बाद जब उन्होंने क्लारिफाई कर दिया तो फिर रूबी का लियाकत ने लिखा ललित मोदी पहले लिखते हैं मैं बेटर हाफ, फिर खंडन करते हैं लिखते हैं जस डेटिंग हे प्रभु यानि की रुवी का लियाकत भी इस कपल पर एक तरीके से मजाक उड़ाती हुई नज़र आई है मज लेती हुई नज़र आई है और बहुत लाइट अंदाज में बहुत सरन सोभाव में सोशल मीडिया पर रुवी का लियाकत का यह post काफी ज्यादा वाईरल हो रहा है और सिर्फ रूबिका ही नहीं, तमाम बड़ी-बड़ी हस्तियां भी इस कपल को देखने के बाद है। ऐसा इसलिए क्योंकि सुष्मिता अब तक मॉडल रोमन शौल को डेट कर रही थी, फिर अचानक से ये खबर आई कि वो ललित मोधी को डेट कर रही है और सिर्फ डेट नहीं सीधा शादी के खबरे आ गई थी, ललित मोधी ने क्या ट्वीट किया था जरा ये भी सुन लीजि और इसके साथ उन्होंने अपनी कुछ तस्वीरे सुष्मिता के साथ शेयर की है कुल मिलाकर देखा जाए तो बी टाउन का सबसे ज्यादा चर्चा में आया कपल इस वक सुष्मिता और ललित मोधी बने हुए है आप इस कपल को लेकर क्या राय रखते हैं जरूर बताईएगा रुबी का लियाकत ने जिस तरीके से मज़े लिए उस पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजे